Ranchi के jharkhand प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में प्रशिक्षित सहायक अध्यापक धरने पर बैठ गए। इनका आरोप है कि सत्ताधारी कांग्रेस और जेएमएम को चुनाव के वक्त वादा किया था, लेकिन पूरा नहीं किया जा रहा है। संघ की मांग है कि टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों की तरह सुविधा मिले।
गांधी जयंती के मौके पर कांग्रेस भवन में राज्य के प्रशिक्षित सहायक शिक्षकों का यहां पर एक दिवसीय धरना देखने को मिल रहा है। जिस तरह से आप देख सकते हैं, कांग्रेस भवन जो jharkhand कांग्रेस का मुख्यालय है, वहां पर ये सहायक शिक्षक सुबह से पहुंचे हैं और अपनी विभिन्न मांगों को लेकर सत्ताधारी कांग्रेस को अपने वादों की याद दिला रहे हैं। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर जो बैनर लगा हुआ है कांग्रेस भवन में, जिसमें इन्होंने सरकार के वादा खिलाफी के विरोध में वेतनमान सहित अन्य मांगों को लेकर वादा पूरा करने की मांग रखी है। और जिस तरीके से 24 घंटे की भूख हड़ताल की बात कही गई थी, उसके बाद सत्ताधारी दल कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में ये शिक्षक यहाँ पर जुटे हैं। क्या इनका मामला और क्यों आखिर ये कांग्रेस के मुख्यालय में गांधी जयंती के दिन धरना दे रहे हैं, हम सीधे इनसे जुड़ते हैं और जानते हैं क्या वजह है कि आज आप लोग राजनीतिक दल के दफ्तर में गांधी जयंती के दिन धरना पर बैठे हैं।
कांग्रेस और जेएमएम की महागठबंधन की सरकार जब बन रही थी, उस समय उनके चुनाव के घोषणा पत्र में ये शामिल था कि 3 महीने के अंदर पारा टीचर को हम वेतनमान का तोहफा देंगे। साथ ही मुख्यमंत्री जी के साथ हमारे जिसमें विपक्ष के नेता थे, उस संविदा संवाद कार्यक्रम हमसे वादा के लिए कि 3 महीना के अंदर हम सारे पारा शिक्षकों को, जो उस समय राज्य में करीब 62,000 पारा शिक्षक थे, सारे पारा शिक्षकों को समान काम का समान वेतन के तहत हम सभी को वेतनमान का तोहफा देंगे। लेकिन आज 4 साल हो गया, कभी corona, कभी कभी जब माननीय मुख्यमंत्री, माननीय शिक्षा मंत्री का हमारे बीच से जाना, ये सारा प्रॉब्लम रहा। लेकिन आज हम 1 साल बीता समय रह गया है, हमको लगता है कि सरकार भूल चुकी है।
सहायक अध्यापक सरकार ने बनाया, क्या उसमें भी आप लोगों को शामिल नहीं किया गया?
सहायक अध्यापक में हम लोग शामिल नहीं है सर, क्योंकि उसके लिए सिर्फ टेट पास क्वालिफाइड को ही मांगा गया है। उसमें जो अर्हता मांगी गई वो सिर्फ टेट पास क्वालिफाइड के लिए, और हम लोग को टेट पास नहीं है, हम लोग आकलन पास हैं, तो हम लोग को उसमें भरने के लिए योग्य नहीं मानती है सरकार। तो अब हम लोग सरकार से ये मांग रखेंगे कि जब ये विभागीय परीक्षा हो चुकी है, जितने भी आकलन क्वालिफाइड हैं, हम लोग को उनका जैसे टेट को भी, टेट के समतुल्य आकलन को भी इक्वल दिया जाए, उसके समान हम लोग को भी मानदंड रखा जाए। क्योंकि जो परीक्षा हुई है ना, वो सुपर टेट है, वो टेट नहीं कहा जा सकता, वो सुपर टेट है। और वो मीडिया में आ चुका है कि किस तर्ज पर सरकार ने हम लोग से आकलन परीक्षा लिया था। तो हम तो मांग यही रखेंगे कि अब सहायक आचार्य की नियुक्ति में भी हम लोग को आरक्षण दिया जाए और समान काम का समान वेतन देते हुए वेतनमान से हम लोग को भी नवाजा जाए।
जिस तरीके से इन लोगों ने बताया कि आखिर क्या वजह रही जिसके वजह से यहाँ पर आज गांधी जयंती के दिन ये लोग कांग्रेस भवन में धरना पर बैठे हैं और सीधे तौर पर इनका कहना है कि जो वादा पूर्व में विपक्ष में रहते हुए झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस ने किया था उसको ये पूरा करे, क्योंकि अब वो अंतिम समय है और अंतिम एक साल के बाद यहाँ पर आचार संहिता लग जाएगा। ऐसे में इनकी मांगे पूरा नहीं हो सकेगी। यही वजह है कि आज गांधी जयंती के मौके पर ये वादा याद दिलाने कांग्रेस के प्रधान कार्यालय में पहुंचे हैं। सहयोगी राजा के साथ विपिन उपाध्याय, news11 Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।